कहते हैं इंसान जित पर आ जाये तो क्या कुछ नहीं कर सकता ऐसा ही एक काम नसीराबाद श्री गोविन सिंग गुर्जर महाविध्याले के छात्र कान सिंग रावत ने कर दिखाया है गरिब परिवार के इस बेटे ने सोलर एनरजी से चलने वाली साइकल बनाई है इस साइकल की खास बात ये है कि साइकल सोलर उर्जा से तो चलेगी ही लेकिन जब बारिश का मौसम या सोलर उर्जा नहीं मिलेगी तो ये साइकल बैटरी से भी चल सकती है कान सिंग को इस साइकल को बनाने में लगभग 6-8 माह का समय लगा और इस साइकल को बनाने में 20,000 का खर्च आया कान सिंग की इस उपलबदी पर महाविध्याले के अध्यापक और अध्यापिकाओं ने कान सिंग को बधाई देते हुए कहा कि इस कारे को सरकार को समर्थन देना चाहिए इस तरह की बाजार में साइकिल उत्रेगी तो बेशक पॉल्यूशन पर काफी हद तक कंट्रोल किया जा सकेगा मेरा नाम कान सिंग रावत है मैं शिणनगर से हुँ मैंने इसको बनने के लिए इसलिए मैंने यह निर्ने किया क्योंकि हमारे देश के अंदर जो पॉलुशन है वह निर्नतर बढ़ता जा रहा था तो पॉलुशन को कंट्रोल करना हमारे लिए किसी का तो दाहित हो है कि हम अगल है तो लोगबाग जो हमारे पास इलेक्ट्रिकल चीज़ें रही थी वह आतो रहे थी लेंको यूज नी खरते और किस वज़े से यूज नी करते इसे चीज़ पर मैंने काम करके इसको बनाए मेने और इसको बनाने के अंदर मेरे को कम से कुम 6-7 महिने लगे मेरे को इसक अगर किसी दिन मालो solar system काम नहीं कर रहा है तो यह हमारी बेटरी से चार जोकर भी चल सकती है और solar system से भी प्रोपर काम करेगी तो इसकी जो माइलेज है वो 35-40 km की और इसकी स्पीड भी है यह 35-40 की स्पीड देज की और इसके एक जना हराम से कैसे भी चल सकता इसके वैसे दो दो जना बेट के इस पर चल सकते हैं लेगिन यह के लिए एकदम परफेक्ट है और यह student life के लिए मैंने इसको बनाया है पहली बारी हमारे college में किसी बच्चे ने इतना अच्छा काम किया है और कान सिंग ने जो यह बाइक बनाई है जैसा यह कहता है कि environment का pollution कम करने में हमें बहुत मदद करेगी तो मुझे लगता government को इसको promote करना चाहिए ताकि जो scooters और motorbikes और इन पे इतना खुंते हैं और इतना petrol में हम पैसा खर्च करते हैं वो भी बचेगा और यह solar powered है तो हमारे उपर कोई extra burden भी नहीं पड़ेगा